Friend welcome to online free study. स्वागत है आप लोगों का Online free Study में। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो हम देखने वाले हैं एक आपके लिए इन्फॉर्मेशन जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। बहुत सारे स्टूडेंट जो है ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि आपका जो RRC GROUP D है, यानी कि जो कल जिसका नोटिफिकेशन आया कि जिसका एग्ज़ाम जो है होने वाला है, ओके, और आप लोगों को उस नोटिफिकेशन में एक चीज़ दिखी होगी कि CBT 2 भी होगा, ओके, उसमें एक CBT 2 का कॉलम भी दिया हुआ था, लेकिन वो स्पष्ट रूप से बताया नहीं गया कि एग्ज़ाम कब तक होगा या CBT 2 का पैटर्न क्या होने वाला है, ओके। तो यानी कि जो GROUP D है, जैसे कि हम अगर 2018 की बात करें, ओके, 2018 की अगर हम बात करें, 2018 में जो है RRB GROUP D का एग्ज़ाम लिया गया था और CBT 1 ही लिया गया था। कौन सा लिया गया था? CBT 1 ही आपसे लिया गया था, ठीक है, ओके, मतलब एक ही टेस्ट हुआ था। और आप अगर बात करें अब RRC GROUP D की, तो यहाँ पर जो है आपसे दो टेस्ट के लिए बोला गया है, ओके। और कल देख सकते हैं आप जो है, देखिए दो नोटिफिकेशन आए थे, एक तो यही जो है आरआरसी का और एक जो है एनटीपीसी की डेट आई थी, ओके, CBT 2 की, ओके। तो यहाँ पर दोनों नोटिफिकेशन आज मैं दिखा चुका हूँ। अब मैं आपको दिखाऊंगा कि आरआरसी ने पिछले जो नोटिफिकेशन यानी कि पूरा जो नोटिफिकेशन हमारा आया हुआ है ऑल ओवर वाला, ओके, मैं ऑल ओवर नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ। ये रहा आपका ऑल ओवर वाला नोटिफिकेशन, ठीक है, ओके। अब इस ऑल ओवर वाले नोटिफिकेशन में क्या है, बोला है या नहीं बोला है, वो आपको प्रक्रिया बता देता हूँ, ओके। जो चयन की प्रक्रिया, सिलेक्शन प्रोसेस है, वो भी इसमें लिखा हुआ है। तो हम वो चीज़ देखेंगे कि भैया सिलेक्शन प्रोसेस क्या लिखी है, क्या दिखा हुआ था, देखेंगे और आपको यहाँ पर हम बताएंगे कि इन लोगों ने क्या किया है, ओके। एक सेकंड के लिए आप रुकेंगे, इसको देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, देखिए ये जो है भर्ती प्रक्रिया लिखी हुई है, ठीक है, ओके। अब इस भर्ती प्रक्रिया में देखिए यहाँ पर ये लिखा है कि उम्मीदवार को आरआरबी आरआरसी के आधिकारिक वेबसाइट पर के उपलब्ध लिंक द्वारा अपना अपनी जो है पसंद की आरआरबी आरआरसी की सभी ओके अधिसूचित पदों के लिए केवल ऑनलाइन आवेदन प्रस्तुत करना होगा, एक ही ऑनलाइन प्रस्तुत करना होगा। उसके बाद लिखा हुआ है, देखेंगे आप देख सकते हैं, पूरी भर्ती प्रक्रिया में कंप्यूटर यानी सीबीटी, शारीरिक दक्षता यानी कि पीईटी, ओके, दस्तावेज सत्यापन और चिकित्सा जांच शामिल है, ओके। ध्यान दीजिएगा, मात्र सीबीटी बोला है ना CBT 1 ना CBT 2 बोला है, ओके, एक ही चीज़ बोला है। सीबीटी, पीडी, डीवी और चिकित्सा जांच अथवा यथा लागू किसी भी अन्य अतिरिक्त क्रियाकलाप के लिए तिथि, समय एवं स्थान का नियतन आरआरबी आरआरसी द्वारा किया जाएगा तथा उस उनकी सूचना पात्र ओके उम्मीदवार को यथा समय दिया जाएगा, ओके। यहाँ पर उपरोक्त किसी भी क्रियाकलाप के स्थान अथवा स्थान, तिथि एवं पाली यानी कि शिफ्ट हेतु किसी भी परिवर्तन संबंधी अनुरोध को किसी भी परिस्थिति में स्वीकार नहीं किया जाएगा, ये इन्होंने बोल दिया। इसके बाद यहाँ पर दिया हुआ है सीबीटी, ओके, कंप्यूटर आधारित जो एग्ज़ाम है उसकी बात हो रही है, और सभी पात्र उम्मीदवारों को आरआरबी आरआरसी की वेबसाइट से डाउनलोड किए हुए ई कॉल लेटर के अनुसार निर्धारित तिथि, समय, स्थल, कंप्यूटर आधारित परीक्षा में भाग लेना है। वेबसाइट पर P okay personal email communication के माध्यम से डाउनलोड किया जाएगा। ई कॉल लेटर के संबंध में जानकारी उम्मीदवारों को दी जाएगी। अब ये जो है कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम दिया गया है, ना कि आपसे ये बोला गया है कि भैया सीबीटी होगा वन ओके और CBT 2 भी होगा, ये आपसे कहीं भी नहीं बोला गया। आप देख सकते हैं यहाँ पर ओके, यहाँ पर ये सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। ओके, सिलेक्शन प्रोसेस मैंने बताई दी आपको, सिलेक्शन प्रोसेस वहाँ पर लिखी हुई है। तो ये जो है यहाँ पर दी हुई है पीटी, पीटी भैया पीटी वन के बारे में हम नीचे भी आ जाते हैं तो कहीं पर भी ऐसा नहीं लिखा है कि एक और एग्ज़ाम होगा। ओके, तो आप देख सकते हैं कहीं पर भी ऐसा नहीं लिखा हुआ है। इसके बाद अगर हम जाएं, जो कल का नोटिफिकेशन था वो मैं आपको दिखा देता हूँ, कल का नोटिफिकेशन क्या था। ओके, मतलब इजंट अवेलेबल बता रहा है, कोई दिक्कत नहीं, कल का नोटिफिकेशन मैं दोबारा से डाउनलोड कर देता हूँ क्योंकि डाउनलोड करने का लिंक अभी भी है वहाँ पर, तो देख लीजिएगा। ओके, तो ओपन कर लेते हैं। ये रहा हमारा कल का नोटिफिकेशन, इसमें क्या बोला गया है। देखिए साफ साफ जो है सब हो सक कह सकते हैं कि जो आरआरबी है वो पता नहीं है एग्ज़ाम कराना भी चाहती है या नहीं कराना चाहती है। ओके, क्योंकि मनसा तो इनकी नहीं लग रही थी कि एग्ज़ाम कराना है। ओके, क्योंकि बहुत टाइम से जो है हम लोग फोर्स कर रहे हैं, बहुत टाइम से जो है प्रोटेस्ट भी कर रहे हैं लोग बाग। ओके, ट्विटर पे इतना बड़ा प्रोटेस्ट हुआ। ओके, उसके बाद में मे भी जो है इन्होंने एग्ज़ाम डेट दी है। यहाँ पर देखिएगा ये लिखा हुआ है okay C E N okay R R C zero one दो हज़ार उन्नीस का okay recruitment for various post of level one से सेवन तक। ओके, तो यहाँ पर जो ये सारी चीज़ें लिखी, इसके बाद यहाँ पर देखेंगे, ये देखिए in of the large number of application okay received railway have decided to conduct two stage computer based okay test. याद रखेंगे क्या क्वेश्चन है, क्या बोला गया है कि बहुत सारी एप्लीकेशन आने के वजह से हम दो कंप्यूटर स्टेज स्टेज वाला टेस्ट लेंगे। ऐसा क्यों भैया, ऐसा क्यों, क्या दिक्कत आ गई कि आप जो है दो टेस्ट लेंगे। ओके, मतलब दो टेस्ट लेंगे क्योंकि एप्लीकेशन प्रोसेस एप्लीकेशन बहुत सारी भरी है तो हम दो टेस्ट लेंगे, इन्होंने ये बोला है। ओके, इसके बाद यहाँ पर देखेंगे ये लिखा हुआ है stage first okay CBT one start होगा तेईस फरवरी से। ओके, ये बोला है तेईस फरवरी से। अब आपको सेकंड स्टेज जो दी है वो दिया है, देखिए सेकंड स्टेज जो दिया है वो CBT 2 दिया है। ओके, वो भी आपका जो कि सिलेबस जो होगा टेंथ स्टैंडर्ड का होगा, सेम एज CBT 1 कैसे कैसे होगा, सेम एज CBT 1 कैसे ही होगा, मतलब उसमें कोई चेंजेस नहीं है। अगर CBT 2 होगा हमारा यहाँ पर जो लिखा हुआ है वो उसमें कोई चेंजेस नहीं है, मतलब आप CBT 1 में क्वालिफाई होते हैं और इसका CBT 2 में आप जो है एलिजिबल होते हैं तो CBT 1 जैसे ही आपका एग्जाम होगा उसमें कोई भी चेंजेस नहीं होगा, यानी कि कोई मतलब नहीं है। क्या मतलब निकला इस चीज़ का कि भैया हमें एक एग्ज़ाम कराएगा जो कि और एक एग्ज़ाम कराएगा फिर दूसरा एग्ज़ाम कराएगा जो कि वही, यानी कि हम बोल सकते हैं दसवें का हमने दसवां पास करा, फिर हमसे दसवां पास, पहले पास कर लिया हमने दसवां, ओके, फिर हमसे फिर एक और बार कहा कि आप दसवां पास फिर से कर लीजिएगा। ये तो बात वही हो गई कि भैया एक ही चीज़ दो दो बार करने के लिए बोला गया है। और यहाँ पर ये इन्होंने सीधा बोला है कि भैया बहुत सारे एप्लीकेशन भरने की वजह से दो बार एग्ज़ाम करा रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए भाई, ओके। ऐसा बोला भी नहीं गया, स्टार्टिंग में नहीं बोला गया था कि भैया दो दो एग्ज़ाम होंगे। और यहाँ पर ये सारी चीज़ लिखी, जो सिलेबस पहला का है वही CBT 2 का भी इन्होंने सिलेबस बोल दिया है, यानी कि इनकी मंशा जो है, यानी कि दो एग्ज़ाम लेने की मंशा यहाँ पर दिखाई दे रही है। और यहाँ पर सारी चीज़ें देख सकते हैं, आपके नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मूला लिखा हुआ है, तो हम हमें इतना ओके मतलब सभी देता है जब हमें एग्ज़ाम जो है रिजल्ट आता है, अभी तो इसका कोई मतलब नहीं है। तो यहाँ पर सारी चीज़ें देख लीजिएगा, आपको जो भी इंपॉर्टेंट लगे वो आप सब देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो फ्रेंड इतना ही कहूँगा कि आरआरबी को जो है अपना फैसला जो है एक बार दोबारा से ध्यान देना चाहिए, ओके। अगर ऐसा बोला ऐसा बोल रहे हैं कि ये जो है एप्लीकेशन फॉर्म ज़्यादा भरने की वजह से ओके हम जो है मतलब क्या कर रहे हैं, आ, हम जो है आ, मतलब ज़्यादातर हम जो है अपने दो बार टेस्ट ले रहे हैं, तो एक बार इसको ध्यान से देख लेना चाहिए कि भाई और कुछ इसमें चेंजेस कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, ओके। एप्लीकेशन जो है भले ही बहुत सारी आ जाएँ, तो आप जो है कैसे जो है कितने बाय कितने जो है स्टूडेंट को लेना है, क्या करना है, वो आप वहाँ पर देख लीजिएगा, ओके। तो यहाँ पर हम इस वीडियो में यही इन्फॉर्मेशन या डिस्कस कर रहे थे कि भैया CBT 2 होगा या नहीं होगा। तो इन्होंने मनसा बता दी भाई CBT 2 होगा, CBT 1 तो हो ही जाएगा, लेकिन CBT 2 जो होगा पता नहीं कब तक होगा, ओके। NTPC का CBT जो है आपका फरवरी में आपका स्टार्ट हो जाएगा, मार्च में कंप्लीट हो ही जाएगा, ओके, सॉरी फरवरी में ही कंप्लीट हो जाएगा, सॉरी। और इसका भी आपको देखिए फरवरी को ही ये CBT 1 स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, सपोर्ट करिए Online free Study को। अगर सपोर्ट करेंगे तो डेफिनेटली आपको जो है Khan sir की जो वीडियोस आप लोग नहीं देख रहे हो, ओके, प्लीज़ Khan sir की जो क्लासेस हैं, जो कि मैं क्लासेस कराता हूँ, उनकी जो pdf है उनको वो देता हूँ, तो pdf वगैरह जो है आप जो है Online free Study के telegram Group पर जाकर आप ले सकते हैं, okay, only on free of cost, okay. Thank you for watching this video, best आपका एग्जाम के लिए, आपके रिजल्ट के लिए।